Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So friends, आज हम बात करने वाले हैं UPPSC staff nurse sister grade 2 की ज्वाइनिंग की अपडेट को लेकर। एक अब जो है अपडेट यहाँ पर जो आई है, कल जो कोर्ट की सुनवाई है, आप लोगों को पता है कि 18 जुलाई को यहाँ पर कोर्ट की जो सुनवाई हुई, इसके बाद यहाँ पर जो है अपडेट जो निकल कर आ रही है उससे संबंधित अपडेट यहाँ पर लेकर आए हैं। सितंबर से अक्टूबर में ज्वाइनिंग होने की उम्मीद यहाँ पर लगाई जा रही है। तो पूरी अपडेट को हम यहाँ पर इस वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें। और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस करें, ऑल के नोटिफिकेशन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे हमारे द्वारा अपडेट की जाने किसी भी प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अपडेट की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि कल यहां पर जो है 18 जुलाई थी और 18 जुलाई को हाई कोर्ट में जो है इस केस की सुनवाई थी। 3 अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम हुआ था, जनवरी में इसका 4 जनवरी को फाइनल रिजल्ट जारी हो गया और जनवरी फरवरी में जो है आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी करा लिए गए। उसके बाद यहाँ पे ज्वाइनिंग की उम्मीद लगाई जा रही थी, लेकिन जो है अभी तक किसी भी प्रकार से ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है। एक दो बार प्रक्रिया बढ़ी भी, उसके बाद फिर से जो है पोस्टपोन कर दी गई। तो ऐसे में ज्वाइनिंग नहीं हो पाई। और जब आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ तब जो है जो कैंडिडेट सी एच ओ ज्वाइन किए हुए थे या फिर जो है staff nurse की पोस्ट पे कार्य कर रहे थे एन एच एम के थ्रू, उन सभी से जो है यहाँ पर आयोग ने क्या कर लिया, एन ओ सी यहाँ पर मांग ली। अब जब एन ओ सी मांग ली तो ये कैंडिडेट्स जो है एन ओ सी दे चुके हैं, अब यहाँ पे वापस ज्वाइन भी नहीं कर सकते और आयोग ने अभी तक ज्वाइनिंग भी नहीं दी। करीब छः सात महीने हो गए हैं और ज्वाइनिंग अभी तक नहीं हुई। इसके बाद इसमें कोर्ट केस का मैटर चल गया, जब कोर्ट केस आ गया तब से लगातार अभी तक जो है कोर्ट केस ही चल रहा है। 23 फरवरी को जो पहली हियरिंग हुई थी, इसके बाद मार्च में हुई, फिर अप्रैल, फिर फाइनली उस समय जो है जो जज थी वो मंजू रानी चौहान जी थी, वो देख रही थी इस केस को। उसके बाद जो है फाइनली 9 मई को जो एक सुनवाई हुई, उसमें जो है 45 दिन का समय मांगा गया कि 45 दिन का समय आयोग को पुनः दिया जाए और इसमें आप सभी 15,000 कैंडिडेट्स के यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स जो है रीचेक होंगे, उनका एक्सपीरियंस चेक होगा, उनके डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। और इसकी इस, उस 9 मई को सुनवाई जो थी वो राजीव जोशी जी के पास हुई। राजीव जोशी जी जज थे उस दिन, उन्होंने जो है इसकी सुनवाई के 45 दिन का समय मांगा गया। फाइनली 45 दिन का समय पूरा होने के बाद जो है यहाँ पर, और उस दिन डेट भी क्लियर कर दी, दी गई थी कि 18 जुलाई को अगली जो है हियरिंग, नेक्स्ट हियरिंग डेट रहेगी। तो उसके बाद जो है यहाँ पर अभी फाइनली जो है आज कल 18 डेट जुलाई को यहाँ पर सुनवाई हो चुकी है और इसकी जो जज थी वो है सुनीता चंद्रा जी जज थी। अब इसके लिए हम आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलते हैं, वहाँ से कुछ अपडेट आपको हम प्रोवाइड करते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कल की जो सुनवाई हुई उसकी ये केस स्टेटस यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। जो पहली हेयरिंग हुई थी वो आप देख रहे हैं तेईस फरवरी को नेक्स्ट डेट जो यहाँ पे रखी गई है, नेक्स्ट हेयरिंग डेट तेईस अगस्त यहाँ पर कर दी गई, तेईस अगस्त दो हज़ार बाईस। और डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं फिक्स्ड कर दी गई है, यानी कि डेट अगर फिक्स हो चुकी है तो फाइनल डिसीजन यहाँ पर आने वाला है। तो फाइनल डिसीजन जो है आप लोग तेईस अगस्त को यहाँ पर देखने को पाएंगे। तेईस अगस्त को यहाँ पर फाइनल डिसीजन होने की उम्मीद हो गई है। और अगर तेईस अगस्त को फाइनल डिसीजन आ जाता है, सब कुछ सही रहा, किसी प्रकार का कोई अन्य इसमें आ, नहीं जुड़ा, कुछ इसमें नई रिट या कुछ ऐसा नहीं आया, तो तेईस अगस्त को यहाँ पर आपका केस फाइनल होगा। उसके बाद फाइनली यहाँ पर ज्वाइनिंग की उम्मीद बढ़ जाएंगे और सितंबर से अगस्त, सितंबर अक्टूबर में आपकी ज्वाइनिंग होने लगेगी। तो यहाँ पर ये जो है आप देख सकते हैं कल जो सुनवाई हुई है वो बेंच आईडी यहाँ पर आप देख सकते हैं और ऑनरेबल जज कौन थी, Sangeeta Chandra, bench ID five one two four और कल डेट यहाँ पर फिक्स्ड कर दी गई है। अब डेट फिक्स्ड कर दी गई है तो हो सकता है अभी इस केस में काफ़ी सारी चीज़ें कुछ लिखी जानी हो, क्योंकि न्यायिक प्रक्रिया में रिटर्न में लिखा जाता है, काफ़ी चीज़ें इसमें लिखी जाएंगी। अब इस केस को पूरा लिखा जाएगा, इसकी पूरी पूरी डिटेल्स बनाई जाएगी, शुरुआत से लेकर अब तक जो भी हुआ है उस पर पूरी डिटेल बनेगी कि हाँ इस डेट में ये हुआ, ये हुआ, और फाइनली जो है इस नतीजे पर हम पहुँचे हैं और इसका ये फैसला है। तो जब वो फैसला सुनाया जाएगा उसका एक रिटर्न भी यहाँ पर तैयार किया जाएगा। तो रिटर्न में आपको यहाँ पर रिटर्न लिखने में भी टाइम लगेगा, इसलिए यहाँ पर तेईस अगस्त की डेट यहाँ पे फिक्स्ड कर दी गई है। तेईस अगस्त को आप लोगों का फाइनल डिसीजन यहाँ पर आने की उम्मीद जो है नाइन्टी नाइन परसेंट है कि नाइन्टी नाइन परसेंट आपका फाइनल डिसीजन यहाँ पर आ जाएगा। अगर किसी प्रकार की कोई अन्य जो है इसमें रिट वगैरह नहीं पड़ती है, कोई अन्य पेच नहीं फंसता है, तो तेईस अगस्त को आपका फाइनल डिसीजन आ जाएगा। और उसके बाद जो है जैसे ही फाइनल डिसीजन आएगा, सभी डिपार्टमेंट, चाहे वो dgme हो, फिर चाहे आपका dgmh हो या फिर जो है kgmu हो, सभी की जो है यहाँ पर आपकी भर्ती प्रक्रियाएं स्टार्ट हो जाएंगी। ज्वाइनिंग यहाँ पर आर्डर आने लगेंगे, एक एक करके सभी का ज्वाइनिंग आर्डर यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये बड़ी अपडेट कल जो है निकल कर सामने आई है। तो अब यहाँ पर आप लोगों को तेईस अगस्त तक तो वेट करना ही करना है, क्योंकि इस बीच में जो है आपका सारा केस बन के तैयार हो जाएगा। अगर हालांकि कुछ कैंडिडेट्स जो है मतलब चाहते हैं कि हाँ मतलब एक बार मिलें, तो एक बार मैं चाहता हूँ कि हाँ आप लोग इसके संबंध में स्वास्थ्य मंत्री महोदय को ज्ञापन दे सकते हैं शांतिपूर्ण रूप से, ना कि किसी मतलब जो है जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना रहें और सही से आप उनको ज्ञापन दे सकते हैं। हालांकि डेट फिक्स्ड हो चुकी है तो तेईस अगस्त को जो है कुछ ना कुछ फाइनल डिसीजन आना ही आना है। तो ऐसे में आप लोग बिल्कुल इसका वेट करना पड़ेगा और जो है ज्वाइनिंग के लिए परेशान बिल्कुल भी ना हो। ज्वाइनिंग आपकी अगर तेईस अगस्त को फाइनल हो जाता है तो जो है सितंबर अक्टूबर में ज्वाइनिंग हो जाएगी और मुझे उम्मीद है कि नाइन्टी नाइन परसेंट जो है तेईस अगस्त को फाइनल डिसीजन यहाँ पर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।